हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको कराने वाली हूँ क्लास 11 के अंतर्गत संस्कृत में थर्ड चैप्टर जो है sadacharopdesh, इसका पूरा हिंदी अनुवाद आपको करवाऊंगी और इसको करने से आपको 7 मार्क्स सिक्योर हो जाएंगे। उसके साथ आपके क्वेश्चन आंसर भी कंप्लीट हो जाएंगे। ठीक है, बहुत ही आपको इजी लैंग्वेज में करवाऊंगी, ईजिली आपको याद हो जाएगा। मैंने वंदना चैप्टर का करवा दिया है और उसमें से त्रैमासिक में क्वेश्चन भी आए थे और इसमें से ये चैप्टर इतना इंपॉर्टेंट है, हाफ ईयरली में कोई भी कोड आ जाए 100% यहाँ से आपको क्वेश्चन मिलेगा। ठीक है, और इसमें देखो 3-4 जो श्लोक हैं वो आए भी हैं हाफ ईयरली में, पेपर अपलोड है विद सॉल्यूशन, तो देख लीजिएगा, प्लेस बनी हुई है, हिंदी इंग्लिश के नाम से ही बनी होगी। ठीक है, वापस जाके आपके मेन मेन क्वेश्चन कर लेंगे। तो फटाफट देख लेते हैं। पहले संदर्भ आपको लिखना है, उसके बाद ये व्याख्या करनी सभी की, सारे आपको करवा दें। देखो ये वाला आया है, ये आया है अभी, ये वाला भी आया है, ठीक है, और ये वाला भी आया है। इम्पोर्टेंट है सारे, चलिए देख लेते हैं। संदर्भ आप कैसे लिखेंगे। प्रस्तुत श्लोक, प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्यपुस्तक sanskrit digdarshika के sadacharopdesh नामक पाठ से लिया गया है। अब देखो ये अगर आप नाम भूल जाएं, आपके बुक का नाम यही है तो आपको यही लिखना है। अगर आप ये भूल जाएं तो आप संस्कृत खंड भी लिख सकते हैं। ठीक है, ध्यान रखना है, इस तरीके से आप कर लेंगे। वंदना का मैंने करवाया था तो यहाँ पे वंदना आ जाएगा, वंदना नामक पाठ से लिया गया है। इस तरीके से कोई भी चैप्टर आ जाए ईजिली आप कर लेंगे। ठीक है, ये हो गया 2 मार्क्स में संदर्भ। अब व्याख्या देख लेते हैं। जितने आपको करवा रही हूँ सारे इंपॉर्टेंट है, इससे बाहर आपको एग्जाम में नहीं मिलेगा। और चैनल पर पहली बार नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दिया करो। लाइक का कोई पैसा नहीं मिलता है, बस थोड़ा मोटिवेशन मिल जाता है, तो लाइक कर दिया करो और जितना हो सके वीडियो को शेयर कर दिया करो, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है। मुझे डे में टाइम नहीं मिलता, मैंने आपको बताया भी था। नाइट में जितने वीडियो मैं तैयार करती हूँ सब नाइट में ही होते हैं, तो मुझे 1-2 बज जाता है रोज़। तो जितना हो सके शेयर किया करो। ठीक है, तो देखो इसमें आपको क्या लिखना है, इस तरीके से आप लिख सकते हैं संदर्भ, बस यहाँ पे आप लिखना पाठ से लिया गया है, या मैंने अभी आपको बताया था वैसे भी कर लीजिएगा, कोई भी पैटर्न फॉलो कर सकते हैं आप। ठीक है, अब अनुवाद देखो, बस आपको पहचानना है कि एक वर्ड कैच कर लेना है। यहाँ पे देखो संग, संगच्छ धव, ठीक है, ध्वव धावक को बोलते हैं ना, चलने वाला। तो देखो तुम सब साथ साथ चलो, संग का मतलब क्या है, साथ साथ चलो। ठीक है, वद, वद वर्ड को पकड़ो, यहाँ पे वद का मतलब होता है बोलना, सदा सत्य बोलो। मैंने आपको संस्कृत अनुवाद करवा दिया 10th में, वैसे ही आपको कैच करना है वर्ड। तो साथ साथ चलो, यहाँ हो गया इसका साथ साथ बोलो। ठीक है, और उसके बाद मनासी जानता, ठीक है, अब अपने मनों को मिलकर जानो, अपने मनों को भी मिलकर जानना है। ठीक है, मिलकर जानो, ये हो गया। उस प्रकार जिस प्रकार देवा भागम, पूर्ववर्ती मतलब पहले के जो देवता थे, ज्ञान पूर्वक अपने अपने भाग को जानते हुए, अपने अपने भाग को जानते हुए क्या करते थे? उपासना करते थे। ठीक है, इस तरीके से आप कर लेंगे। उसी प्रकार तुम भी ज्ञानपूर्वक अपने अपने भाग को प्राप्त करो। याद हो जाए तो ये लिख लीजिए, नहीं तो इतना आप कर लेंगे। ठीक है, ये फिर से सुन लो। तुम सब साथ साथ क्या करो, चलो साथ साथ बोलो, साथ साथ अपने मनों को जानो। ठीक है, जिस प्रकार पहले के देवता अपने अपने भाग को ज्ञानपूर्वक जानते हुए क्या करते थे, उपासना करते थे। इस तरीके से आप कर देंगे। ठीक है, एक दो बार आप करेंगे, सुनेंगे तो आपको याद हो जाएगा। और आपको वर्ड कैच करना है, जैसे कि यहाँ पे है चलना, बोलना, मनों को जानना, ऐसे आप कर लेंगे। ठीक है, अब नेक्स्ट देखो मधुमन में। मधु का मतलब क्या होता है, मीठा या मधुर। तो इसमें आप लिखेंगे कि मेरी सांसारिक कार्यों में, ये आपको एक्स्ट्रा से लिखना है, सांसारिक कार्यों में प्रवृत्ति, प्रवृत्ति का मतलब होता है आदत, आदत मधुमय या मधुर हो, क्या लिख देंगे, मधुर हो। मधु मन में परायणम, इसका मतलब होता है मुक्ति। ठीक है, उसके बाद फिर से लिखेंगे मेरी सांसारिक कार्यों से निवृत्ति का मतलब होता है मुक्ति या छुटकारा पाना, तो मुक्ति भी क्या हो, मधुर हो, ऐसे लिखेंगे। आदत भी मधुर हो, सांसारिक कार्यों में मुक्ति भी मधुर हो। उसके बाद वाचा बदामी, देखो फिर से बोलना आया, तो मैं मधुरता से युक्त वाणी बोलूँ, मतलब मैं मीठी वाणी बोलूँ। उसके आप क्या लिखेंगे, मैं मीठी वाणी बोलूँ। टाइप करने का टाइम नहीं मिल रहा है, इसलिए मैं आपको शॉर्ट में एक्सप्लेन कर रही हूँ, आप ऐसे लिख देना। ठीक है, मैं मधुरता से मीठी वाणी बोलूँ या फिर मैं मीठा बोलूँ, ऐसा भी आप लिख सकते हैं। मैं मधुर बोलूँ, जो अच्छा लगेगा ऐसे कर लीजिएगा। उसके बाद मधु सदृश, सदृश का मतलब होता है समान दिखना, मधु का मतलब वही मीठा या मधुर, मैं मधुर देखने वाला हो जाऊं, ऐसे आप लिख देंगे। क्लियर सर, आपको मधुर का मतलब मधुर वर्ड कैच करना है। ठीक है, ऐसे आप लिख देंगे। मीठी वाणी बोलूं, मधुर दिखने वाला हो जाऊं, ऐसे आप लिख देंगे। क्लियर, ये भी इजी है। आचार, तो देखो पुरुष निश्चित रूप से ही सदाचार से ही, आचार लिखा है ना, सदाचार से ही क्या करता है, दीर्घायु को प्राप्त करता है, दीर्घायु को प्राप्त करता है। चिरायु लिखा ना, चिर आयु, आयु यहाँ पे देखो छिपा हुआ है, तो दीर्घायु को प्राप्त करता है। पुरुष निश्चित रूप से ही किससे दीर्घायु प्राप्त करता है, सदाचार से। अब देखो श्रेयम लिखा है, सदाचार से उसे लक्ष्मी या धन पाता है। श्रेयम का मतलब श्री क्या है, लक्ष्मी का पर्यायवाची है, तो सदाचार से उसे धन प्राप्त होता है। ठीक है, या धन मिलता है, ऐसे आप करेंगे। दीर्घायु प्राप्त करता है और धन, धन प्राप्त करता है। अब देखो कीर्ति यश, ये भी आप इसको किससे मिलता है, सदाचार से। पुरुष को सदाचार से ही इस लोक में और परलोक में कीर्ति या यश प्राप्त करता है। जो पुरुष है, ठीक है, सदाचार से क्या करता है? इस लोक में और परलोक में कीर्ति या यश प्राप्त करता है। सिंपल है। सदाचार से क्या करता है? दीर्घायु प्राप्त करता है, धन प्राप्त करता है और इस लोक और परलोक में क्या करता है? कीर्ति या यश प्राप्त करता है। ठीक है, सिंपल है, कर लेंगे आप। नेक्स्ट देखो, ये नास्तिक। नास्तिक कौन होते हैं? जो भगवान को नहीं मानते हैं। तो जो व्यक्ति ईश्वर के अस्तित्व में विश्वास ना करने वाले होते हैं, मतलब भगवान पर विश्वास ना करने वाले होते हैं, ठीक है, ना कर्म करने वाले होते हैं, जो कर्म भी नहीं करते हैं, निष्क्रिय रहते हैं, ठीक है, कर्म नहीं करते। तो गुरु शास्त्र, अब देखो गुरु और शास्त्रों की आज्ञा का उल्लंघन करते हैं, मतलब बात नहीं मानते हैं, ठीक है, गुरु और शास्त्रों की आज्ञा का उल्लंघन करने वाले होते हैं, ऐसे आप लिखेंगे। फिर से सुन लो, जो लोग क्या करते हैं, जो व्यक्ति ईश्वर के अस्तित्व पर विश्वास नहीं करते, मतलब भगवान को नहीं मानते हैं, ठीक है, ना ही कर्म करते हैं और गुरु और शास्त्रों की आज्ञा का उल्लंघन करते हैं, मतलब उनको भी नहीं मानते हैं। अधर्मज्ञ, धर्म को ना जानने वाले, मतलब धर्म को भी नहीं जानते हैं। दुराचार, तो दुराचारी मतलब बुरा आचरण करने वाले होते हैं। और भवंती गतायु, उसका मतलब होता है वो कम आयु वाले होते हैं। कैसे होते हैं ऐसे लोग? कम आयु वाले होते हैं। सिंपल है, आप कर लेंगे, ठीक है। भगवान पर जो विश्वास नहीं करते हैं, काम नहीं करते हैं, गुरु और शास्त्रों के क्या करते हैं, आज्ञा का उल्लंघन करते हैं, धर्म को ना जानने वाले होते हैं, ऐसे लोग क्या होते हैं, बुरे होते हैं, दुराचारी होते हैं। तो ऐसे व्यक्तियों की आयु गतायु मतलब आयु बहुत कम होती है, ऐसे आप लिख देंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखो, ब्रह्म मुहूर्त, ठीक है, मुहूर्त बोलते हैं। तो व्यक्ति को ब्रह्म मुहूर्त में जागना चाहिए, ठीक है, जागना चाहिए और धर्म तथा अर्थ का चिंतन करना चाहिए। धर्मार्थ है ना, धर्म तथा अर्थ का चिंत, लिखा ना चिंत, चिंतन, चिंतन मनन करना चाहिए। किसका? धर्म और अर्थ का। और ब्रह्म मुहूर्त में क्या होना चाहिए? जागना चाहिए, ठीक है, बुद्धित मतलब जागना चाहिए, ऐसे आप करेंगे। उसके बाद उत्थाय का मतलब, उत्थान का मतलब होता है उठना, उत्थान और तिष्ठेत का मतलब होता है उठना, सॉरी इसका मतलब होता है उठना, ठीक है। पूर्व संध्या, ठीक है। उसके बाद आप क्या करेंगे, उठकर आचमन मतलब नमन करके और हाथ जोड़कर पूर्व प्रभातकालीन संध्या के लिए लौट जाना चाहिए। पूर्व कालीन संध्या के लिए क्या करना चाहिए, सॉरी बैठना चाहिए, माइंड काम नहीं कर रहा, सॉरी, यहाँ पे क्या करना, बैठना चाहिए, ठीक है, ये आप लिख देंगे।
एक बार फिर से सुन लो। व्यक्ति को ब्रह्म मुहूर्त में जागना चाहिए, धर्म और अर्थ का चिंतन करना चाहिए, उठकर नमन करके पूर्व संध्या के लिए हाथ जोड़कर पूर्व संध्या के लिए क्या करना चाहिए, बैठना चाहिए। ठीक है, इस तरीके से आप लिख देंगे। ये हफेली में आया, इजी भी है बहुत ही। अक्रोधन, आ लगा है, आ मतलब होता है नहीं, तो क्रोध ना करने वाला, क्रोध ना करने वाला, सत्यवादी सत्य बोलने वाला, जीवों की हिंसा ना करने वाला, लिखा ना नाम विहिंसक, तो जीवों की हिंसा ना करने वाला, दूसरों के गुणों में दोष ना निकालने वाला, दूसरों के गुणों में दोष ना निकालने वाला, और कुटिलता से रहित, मतलब कोई भी इसके अंदर बुराई ना हो, ऐसा व्यक्ति सौ वर्षों तक जीता। शतम वर्षाणी जीव, शतम का मतलब है सौ वर्षों तक जीता है। क्लियर? क्रोध ना करने वाला, सत्य बोलने वाला, जीवों की हिंसा ना करने वाला, दूसरों के गुणों में दोष ना निकालने वाला और बुराई से रहित व्यक्ति सौ वर्षों तक जीता है। ऐसे लोग आज के टाइम कहाँ होते हैं, बहुत ही कम होते हैं, ना के बराबर। ठीक है, तो आप इजीली कर लेंगे। इसके बाद ये भी पेपर में आया है। अकीर्ति विनय, विनय सदा अपयश या यश को नष्ट करती है। विनय सदा अपयश को क्या करती है, नष्ट करती है। उसके बाद पराक्रम सदैव अनर्थ को नष्ट करता है। पराक्रम किसको नष्ट करता है, अनर्थ को। और विनय किसको नष्ट करती है, अपयश या कीर्ति। यहाँ पे लिखा ना, विनय कीर्ति को नष्ट करती है, पराक्रम हमेशा अनर्थ को नष्ट करता है। ठीक है, उसके बाद हंति नित्यम क्षमा, तो क्षमा सदा क्रोध को नष्ट करती है ना, क्रोध माचारो, तो क्षमा क्या करती है, क्रोध को नष्ट कर लेती है। अगर हम क्षमा मांग लेते तो क्या होता है, क्रोध नष्ट, मतलब क्रोध कम हो जाता है। ठीक है, उसके बाद लक्षणम, हंत्य लक्षणम, और सदाचार बुरे लक्षणों का नाश करता है। ठीक है, देखो फिर से, विनय क्या करती है, सदा हमेशा अपयश या कीर्ति का नष्ट करती है। पराक्रम सदैव अनर्थ को नष्ट करता है। क्षमा हमेशा क्या करती है, क्रोध को नष्ट करती है। और सदाचार से ही क्या होता है, बुरे लक्षणों का नाश होता है। सिंपल है, कर लेंगे इजली। इतना लिखने से आपको फाइव मार्क्स मिल जाएंगे, देखो इतना, और संदर्भ टू मार्क्स का इजली आपको सेवन मार्क्स मिल जाएंगे। बस होने वाला है, थ्री और रह गए, पूरा इसी में करवा दे रही हूँ कवर। अभिवादनशीलस्य, अभिवादन करने की आदत वाले, अभिवादन करने की आदत वाले और नित्य वृद्ध वृद्धों, मतलब वर्ड आपको यहीं से कैच करना है, रट्टा नहीं मारना, आपको वर्ड यहीं से कैच करना है। ठीक है, अभिवादन करने की आदत वाले और नित्य मतलब रोज वृद्धों की सेवन है ना, तो सेवा करने वाले। ठीक है, तो इससे चत्वारी मतलब चारों, वर्धनते मतलब बढ़ते हैं। क्या चारों वो चीज़ें हैं? आयु, विद्या, यश और बल। कितना सिंपल है। अभिवादन करने की आदत वाले, रोज वृद्धों की या बुजुर्गों की सेवा करने वाले की क्या होती है? ये चारों बढ़ते हैं। चत्वारी मतलब चारों बढ़ते हैं। क्या क्या बढ़ते हैं? आयु, विद्या, यश, बल। ठीक है, आयु, विद्या, यश और बल, ये चारों बढ़ते हैं जो काम ये करते हैं। ठीक है, अभिवादन करना और वृद्धों की सेवा करना सिंपल है। नेक्स्ट देख लेते हैं, मोस्ट इम्पोर्टेंट चैप्टर है, यहाँ से डेफिनेटली आपको मिलेगा। व्रतम व्रतम यत्नेन, ठीक है, चरित्र की यत्न पूर्वक रक्षा करनी चाहिए, चरित्र की यत्न पूर्वक रक्षा करनी चाहिए। उसके बाद धन तो आता है, विद्यमात याति चा, धन तो आता है और याति चा, और चला भी जाता है। ठीक है, उसके बाद आप क्या करेंगे, आता है, इसका मतलब क्या, धन से हीन मतलब जिसके पास धन नहीं है वो व्यक्ति निर्धन नहीं होता, वो व्यक्ति गरीब नहीं होता। दीन का मतलब निर्धन या गरीब नहीं होता। परंतु चरित्र से क्षीण व्यक्ति मतलब जिसके पास चरित्र ही नहीं होगा वो क्या होगा, मरे हुए के समान होता है। ठीक है, वो व्यक्ति कैसा होगा, मरे हुए के समान। तो चरित्र ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, किससे, धन से। ठीक है, तो इस तरीके से आप लिख देंगे, चरित्र की यत्नपूर्वक रक्षा करनी चाहिए, धन तो आता है और चला भी जाता है। धन से हीन व्यक्ति गरीब नहीं होता, ये आप लिखेंगे। परंतु चरित्र से क्षीण व्यक्ति क्या होता है, मरे हुए के समान हो जाता है। ऐसे आप लिख देंगे, सिंपल है। कोई भी चीज़ टफ नहीं होती, आप थोड़ा सा इंटरेस्ट लेके पढ़ेंगे आपको आ जाएगा, कोई भी सब्जेक्ट हो, बस आप मन लगा के आपको पढ़ना है। ठीक है, सत्य रचते, ये भी पेपर में आया, बहुत ईजी है। देखो, सत्य से धर्म की रक्षते मतलब रक्षा होती है। ठीक है, योग से विद्या, विद्या की रक्षा की जाती है। उसके बाद स्वच्छता मतलब सफाई से क्या होती है, रूप की रक्षा होती है, रूपम कुल वृत्तें रक्षते, और सदाचार से कुल की रक्षा की जाती है या कुल की रक्षा होती है। क्लियर, फिर से देख लो, वर्ड आपको इसी में से कैच करना है। सभी मैं आपको बताया, जैसे मधुर आया था, सदाचार आया था, ऐसे आपको वर्ड कैच करना है। सत्य रचते तो आप इजली कर लेंगे। सत्य से धर्म की रक्षा होती है, धर्म तक आ गया, ठीक है। फिर योग से विद्या की रक्षा होती है, की जाती है, या कैसे भी कर लो। उसके बाद आप क्या लिखेंगे, स्वच्छता से क्या होती है, रूप की रक्षा होती है, और सदाचार से किसकी रक्षा होती है, कुल की रक्षा होती है। कुलम है ना, तो कुल की रक्षा होती है। इस तरीके से सिंपल है, ईजिली कर लेंगे। तो मैंने आपको इंपॉर्टेंट सारे करवा दिए। इसके बाद मैं आपको श्लोक करवाऊंगी गीतामृतम चैप्टर के, ठीक है। उसके बाद हम चैप्टर के भी कर लेंगे प्रयाग वाले के। ये आप कर लीजिए, इससे बाहर आपका एग्जाम में नहीं आएगा हंड्रेड परसेंट। तो अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो शेयर ज़रूर करना, ठीक है। और कोई भी आपको कमी लग रही है तो मुझे मुझे आप बता सकते हैं, वैसे मैं आपको करवा दूँगी, ठीक है। Thank you so much.